गायला वस्था में वेक्ति लाया गया सरकारी ट्रॉमा गोली मारने का आरोप थाना टूंड लाक्षेत्र नगला हरिश्चंद का मामला चिकित सक ने दिया उपचार कहा हमें नगर आही चोटें एक सरा आधी के बाद चलेगी गोली की बात पता फिरुजबाद थाना टूंड लाक्षेत्र नगला हरिश्चंद्र निवासी 48 वर्षिये राजपाल पुत्र सुल्तान सिंग को गायला वस्था में जिला अस्पताल के सरकारी ट्रॉमा सेंटर लाया गया यहां डायूटी पर पैना चिकित सग डॉक्टर ट्रमोर्भद करिया ने उप्चार दिया वहीं परिजनों का आरोप था कि उसे शौच से लोड़ते वक्त कुछ लोग रहा में खड़े थे परिवार के ही लोग थे पहले से कुछ विवाद मानते थे इसी के चलते आगे निकलने पर गोली माच गोली का हाथ में लगना बताया गया है आलांकी चिकित सग डॉक्टर ट्रमोर्भद करिया का कहना था हमें चोटे नजर आई गोली लगने की बाद एक सरा आधी के बाद पताच चलेगी दूसरा मरीज की हालत भवन फिलहाल सुदार है कि क्या नाम है अपका राजपाल जी किस तरह से गटना हुई हो क्या हुआ किस तरह से गटना हुए आपके साथ साथ रहा था इस लोग वाँ खड़े थे तो यह लोग मां खड़े थे पॉन लोग थे लच्छमन पृत्रशादी गा हुआँ किया हुआ कई था उपकी साहता नहीं तो में खारा उट जमने करूंग नि मार्या कर दिख है उख तो फिर क्या है क्योंता को तो blij तो थोड़ा हुआ को नाम क्या आपका राज काल सीन क्या नाम ही आपका सेलेंजी जी गटना किस तरह की तुई हो क्या हुआ था मामला क्या था किस तरह का मामला है तो पुलिस बगहर आई है क्या बुली कहा लगी है अब किस तरह के आलात है उनके चोड़ आमला हाला तो दम गए गोली कहा लगी है जो मरीज आया है क्राशपाल करके उनके पापा का नाम सुल्तान सेंगे और नगला अरीशन्त के रहने वाले टूल्डा थे और इनका मेडिकल काई तो तूल्डा मोना चाहि है मरीज कह रहा है मेरे को किसी ने पॉली से हमला किया है लेकिन अभी हमें पॉली मिली नहींगे हम इसके अब चोड़े वालों का एक्सरे कराएंगे देखेंगे कि वहां पे गंड हमें गुलट बकारा मिलती है कि नहीं मिलती है और जो भी है उसके बाद परमापको पूली कि इसके बारे में जन करी देंगे